हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग क्लास एट का social Science पढ़ने वाले हैं, जिसमें कि हमें चैप्टर नंबर 18 को स्टार्ट करना है। इस चैप्टर को हम दो से तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये इस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है और अगर आपको इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के हर सब्जेक्ट और हर चैप्टर को सबसे आसानी से समझने के लिए आप DAV GURU के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे। इसमें नए वीडियोस भी ऐड होते रहते हैं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिलता रहे। इस चैप्टर में हमें बहुत सारे टॉपिक्स कवर करने हैं, जिसमें कि सबसे पहले हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, समझेंगे कि आखिर इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है और ये चैप्टर आने वाले चैप्टर से कैसे रिलेटेड है। उसके बाद हमें यूनियन Legislature के बारे में पढ़ना है, फिर हमें लोकसभा के बारे में पढ़ना है, इसके अंदर तीन सब टॉपिक्स भी हैं। फिर हमें राज्यसभा के बारे में पढ़ना है, इसके अंदर भी तीन सब टॉपिक्स हैं। उसके बाद हमारा सबसे अंतिम टॉपिक होगा powers and functions of union parliament और इसके अंदर छह सब टॉपिक्स हैं। तो चलिए चैप्टर का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। हर एक टॉपिक को अच्छे समझिएगा, वीडियो को कहीं स्किप मत कीजिएगा ताकि एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन बनाकर पूछा जाए आप उसको आसानी से आंसर कर पाएँ। भारत जैसे विशाल देश के लिए जहाँ पर अलग-अलग तरह के languages, religions, customs, traditions, lifestyle, climatic conditions और ज्योग्राफिकल फीचर्स पाए जाते हैं, एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बनाना बहुत मुश्किल है जो कि सबके लिए, जितने भी भारत के नागरिक हैं, सबके लिए समान रूप से एक तरह काम कर सके। इसी वजह से हमने फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अपनाया है, जो कि हमारे देश में अलग-अलग लेवल्स पर रहकर काम करती है। जैसे कि आपको पता है कि हमारे देश में सेंट्रल लेवल पर भी एक गवर्नमेंट है, उसके नीचे स्टेट लेवल पर भी एक गवर्नमेंट है और उसके नीचे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी एक गवर्नमेंट है और डिस्ट्रिक्ट के नीचे भी छोटे-छोटे लेवल्स पर, जैसे कि ब्लॉक लेवल पर, पंचायत लेवल पर भी छोटे-छोटे गवर्नमेंट्स हैं। गवर्नमेंट जब इस तरह से अलग-अलग लेवल्स पर बटी रहती है तो उस तरह के गवर्नमेंट को ही फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहा जाता है। फेडरेशन का एम होता है कि हर तरह के अपोजिट फोर्सेस को, हर तरह के लोगों को एक साथ लाकर डाइवर्सिटी में यूनिटी बनाकर रखी जा सके, यानी कि अनेकता में एकता बनाकर रखी जा सके और इस तरह से भारत के हर नागरिक को एक कॉमन नेशनल गोल की तरफ लेकर जाया जा सके। एक फेडरल स्ट्रक्चर में गवर्नमेंट के डिफरेंट लेवल्स होते हैं, जैसे कि सबसे हायर लेवल पर, सबसे ऊपरी लेवल पर होता है नेशनल लेवल गवर्नमेंट, उसके नीचे होता है स्टेट लेवल गवर्नमेंट और सबसे नीचे होता है grass root level government. National level पे हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट काम करती है, जो कि इंडिया के कैपिटल न्यू दिल्ली से ऑपरेट करती है। स्टेट लेवल पर हर स्टेट की गवर्नमेंट काम करती है, स्टेट गवर्नमेंट काम करती है।
जो कि उस स्टेट के कैपिटल से ऑपरेट करती है। और सबसे लोएस्ट लेवल पर ऐसी गवर्नमेंट होती है जो कि हर एक गांव और हर एक शहर के लिए होती है। इन गवर्नमेंट को लोकल बॉडीज़ कहा जाता है। इंडिया के हर स्टेट का अपना एक गवर्नमेंट होता है और स्टेट के एक हेड भी होते हैं जिन्हें गवर्नर कहा जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा, इंडिया में अब 29 स्टेट्स नहीं है, इंडिया में अब टोटल 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। हर स्टेट को चलाने के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं जिसमें कि कई सारे मंत्री होते हैं जो कि अलग अलग डिपार्टमेंट को देखते हैं, जैसे कि एक एजुकेशन मिनिस्टर होता है, एक फाइनेंस मिनिस्टर होता है, इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए होते हैं। इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का जो हेड होता है उसे चीफ मिनिस्टर कहा जाता है। चीफ मिनिस्टर को हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी कहा जाता है। ये स्टेट लेवल के गवर्नमेंट का हेड होता है। यहाँ पर आप कंफ्यूज मत कीजिएगा, यहाँ पर गवर्नर भी हेड होते हैं और चीफ मिनिस्टर भी हेड होते हैं, लेकिन दोनों अलग अलग चीज़ के हेड होते हैं। गवर्नर जो है ना वो स्टेट के हेड होते हैं, पूरे राज्य के हेड होते हैं, और चीफ मिनिस्टर जो होते हैं वो गवर्नमेंट के, यानी कि सरकार जो होती है ना उसके हेड होते हैं। गवर्नमेंट का जो सबसे ऊपरी लेवल होता है, जो टॉप मोस्ट लेवल होता है हमारे इंडिया में, वो है Union Government, जिसको कि सेंट्रल गवर्नमेंट भी कहा जाता है। इसको नेशनल गवर्नमेंट भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं करना है, एक ही चीज़ का तीन नाम है, Union Government, सेंट्रल गवर्नमेंट और नेशनल गवर्नमेंट एक ही चीज़ होता है। Union Government के तीन ऑर्गन्स होते हैं, जैसे हमारे बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, उनके बिना हमारा बॉडी कोई भी फंक्शन नहीं कर सकता है। बिल्कुल उसी तरह गवर्नमेंट के जो ऑर्गन्स होते हैं उनके बिना गवर्नमेंट कोई भी फंक्शन नहीं कर सकती, कोई भी काम नहीं कर सकती है। सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है Legislature, दूसरा है एग्जीक्यूटिव और तीसरा है जुडिशरी। क्योंकि Legislature Union Government का ही एक पार्ट होता है, इसी वजह से Legislature को यूनियन Legislature भी कहा जाता है। इस चैप्टर में मेनली हमें यूनियन Legislature के बारे में ही पढ़ना है। यूनियन Legislature को पार्लियामेंट यानी कि संसद भी कहा जाता है। हमारे देश का जो पार्लियामेंट है, इंडियन पार्लियामेंट जो है वो बाई कैमरल है, मतलब इसमें दो हाउसेस होते हैं, एक को लोकसभा कहा जाता है और दूसरे को राज्यसभा कहा जाता है। ये हो गया आपका Union Government का पहला ऑर्गन, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके बारे में बताया है। उसके बाद है यूनियन एग्जीक्यूटिव, Union Government का दूसरा ऑर्गन। इसमें आते हैं number one president of India, जिनको राष्ट्रपति भी कहा जाता है, और number two union council of ministers, जिसके हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री। ये हो गया Union Government का दूसरा ऑर्गन, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके बारे में बताया था। और Union Government का तीसरा ऑर्गन है जुडिशरी। हमारे देश का सबसे हाईएस्ट कोर्ट, सबसे ऊपरी लेवल पर जो कोर्ट है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, जिसमें मैक्सिमम 31 जजेस होते हैं और इसके हेड होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। इसको अलग कलर दे देते हैं। ये हो गया Union Government का तीसरा इंपॉर्टेंट ऑर्गन। अब इस फ्लो चार्ट को देखिए, इसमें वही चीज़ बताया गया है अच्छे से। हमारी Union Government के तीन इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं। सबसे पहला है Legislature, दूसरा है एग्जीक्यूटिव और तीसरा है जुडिशरी। Legislature को यूनियन Legislature भी कहा जाता है और इसको पार्लियामेंट भी कहा जाता है, जो कि बाई कैमरल है, यानी कि इसमें दो सदन होते हैं, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। एग्जीक्यूटिव के दो पार्ट्स होते हैं, पहला प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और दूसरा प्राइम मिनिस्टर और उसके सभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। और जुडिशरी में हाईएस्ट लेवल का इंस्टीट्यूशन होता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। इसमें उस समय, जिस समय ये बुक प्रिंट हुआ था, उस समय 25 सिटिंग जजेस थे, जिनका मैक्सिमम संख्या हो सकता है 31, 31 से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। और इन सभी जजेस के हेड को कहा जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अब हमें तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स को समझना है, जिसमें कि पहला है यूनियन लिस्ट, दूसरा है स्टेट लिस्ट और तीसरा है कंकरेंट लिस्ट। देखिए, हमारे देश में बहुत सारे काम होते हैं जो कि सरकार को करने होते हैं। बहुत सारे काम Union Government करती है, बहुत सारे काम स्टेट गवर्नमेंट करती है और बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो कि दोनों मिलकर करती है। लेकिन कभी-कभी सेंटर और स्टेट में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी के गवर्नमेंट होने के कारण उनके बीच कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन क्रिएट होने लगता है। इस तरह का कोई कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट ना हो, कोई झगड़ा ना हो दोनों गवर्नमेंट के बीच में, इसी वजह से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अलग-अलग सब्जेक्ट्स को, जितने भी काम हमारे देश में है मेनली, उन सभी कामों को, उन सभी सब्जेक्ट्स को कैटेगराइज कर दिया गया है, तीन लिस्ट में उनको बांट दिया गया है। इसमें पहला लिस्ट है यूनियन लिस्ट, जिसमें ऐसे सब्जेक्ट्स को मेंशन किया गया है, ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जो कि केवल सेंट्रल गवर्नमेंट ही कर सकती है। दूसरा है स्टेट लिस्ट, जिसमें ऐसे कामों के बारे में बताया गया है जो कि केवल स्टेट गवर्नमेंट ही कर सकती है। और तीसरा है कंकरेंट लिस्ट, जिसमें कि ऐसे सब्जेक्ट्स को, ऐसे कामों को मेंशन किया गया है जो कि दोनों गवर्नमेंट अपने अपने लेवल्स पर कर सकती है या दोनों एक साथ मिलकर भी कर सकती है। टोटल ऐसे 97 सब्जेक्ट्स है जो कि यूनियन लिस्ट में मेंशन किया गया है। इसको चेक कर लीजिएगा, विकिपीडिया पे 98 लिखा है, स्कूल के टीचर से भी क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा। इस लिस्ट में दिए गए सब्जेक्ट्स पर काम करने का अधिकार केवल पार्लियामेंट के पास है, उसके अलावा कोई इस पर काम नहीं कर सकता है। यूनियन लिस्ट के कुछ सब्जेक्ट्स यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि डिफेंस हो गया, फॉरेन अफेयर्स हो गया, war, peace, railways, post office, currency, foreign exchange, ये सब जो सब्जेक्ट्स हैं ना, इस पर केवल Union Government ही डिसीजन ले सकती है। इसके बारे में कोई भी चेंजेस करना हो या कोई भी नया नियम लाना हो, उस पर स्टेट गवर्नमेंट कुछ भी इंटरफेयर नहीं कर सकती है। दूसरा है स्टेट लिस्ट, जिसमें कि टोटल 66 सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, जिस पर केवल स्टेट गवर्नमेंट ही काम कर सकती है। एग्जाम्पल के लिए स्टेट की police, local government, public health, sanitation, agriculture और फॉरेस्ट, इन सब चीज़ के बारे में कोई भी डिसीजन लेने का अधिकार केवल स्टेट के पास होता है। केवल स्टेट Legislature के पास ये पावर होता है कि वो इन सब्जेक्ट्स पर कोई कानून बना सकती है, लेकिन कुछ खास परिस्थितियों में पार्लियामेंट भी उन सब्जेक्ट्स पर कानून बना सकती है जिनको स्टेट लिस्ट में मेंशन किया गया है। एग्जाम्पल के लिए एग्रीकल्चर तो स्टेट लिस्ट का पार्ट है, लेकिन आपको पता होगा कि रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट लिस्ट के इस सब्जेक्ट पर कानून बनाया था, पार्लियामेंट में उसको पास किया गया था। तो ऐसा पॉसिबल है, पार्लियामेंट के पास ये अधिकार है कि स्टेट लिस्ट में जो जो सब्जेक्ट्स मेंशन किया गया है उस पर भी वो कानून बना सकती है। तीसरा लिस्ट है कंकरेंट लिस्ट, जिसमें कि टोटल 52 सब्जेक्ट्स आते हैं। इनमें कुछ सब्जेक्ट्स के बारे में बताया गया है, जैसे कि marriage, divorce, transfer of property other than agricultural land, adulteration of food stuffs, drugs and medicine और लेबर वेलफेयर। इन सबसे रिलेटेड कोई भी नियम, कोई भी कानून बनाना होता है तो वो कंकरेंट लिस्ट का पार्ट होता है। मतलब इन सब चीज़ पर स्टेट भी कानून बना सकती है और सेंटर भी कानून बना सकता है। वही यहाँ पर बताया गया है कि पार्लियामेंट के साथ साथ स्टेट लेजिस्लेचर के पास भी ये अधिकार होता है कि वो इन सब्जेक्ट पर कानून बना सकती है। लेकिन अगर कभी ऐसे में कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन क्रिएट होने लगता है, यानी कि स्टेट का कानून और सेंटर का कानून एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट करने लगता है, तो ऐसे में सेंट्रल लॉ को ही माना जाएगा, सेंट्रल लॉ को ही प्रेफरेंस दिया जाएगा। कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स भी होते हैं जो कि तीनों लिस्ट में से किसी लिस्ट में मेंशन नहीं किए गए होते हैं। इन सब्जेक्ट्स के बारे में हमें समय के साथ पता चलता है। जब ऐसे सब्जेक्ट्स पर कानून बनाने की जरूरत पड़ती है तो पार्लियामेंट इस पर कानून बनाता है। इन सब्जेक्ट्स को रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स कहा जाता है। ब्रीफ में हम लोग बोल सकते हैं कि ऐसे सब्जेक्ट जो कि समय के साथ हमारे सामने आते हैं, जिनके बारे में ना तो स्टेट लिस्ट में मेंशन किया गया है, ना यूनियन लिस्ट में, ना ही कंकरेंट लिस्ट में, उन सब्जेक्ट्स को ही रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए Computer सॉफ्टवेयर और hardware, e commerce, information technology, इन सबसे रिलेटेड अगर कोई भी कानून बनाना होता है तो वो पार्लियामेंट बनाती है। और ये सब सब्जेक्ट किसी भी तीनों लिस्ट में से किसी भी लिस्ट में शामिल नहीं किया गया था, क्योंकि जब वो सब लिस्ट बनाया गया था तो ये सब चीज़ था ही नहीं। तो यहाँ तक इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन था, जितना कुछ बेसिक हमें जानना जरूरी था इस चैप्टर को आगे समझने के लिए वो सब हमने कंप्लीट कर लिया। अब हमें Union Government के तीनों ऑर्गन्स के बारे में पढ़ना है और इस चैप्टर में केवल हमें एक ही ऑर्गन के बारे में पढ़ना है जो कि है यूनियन Legislature। उसके बाद अगले चैप्टर में एग्जीक्यूटिव के बारे में पढ़ेंगे और उसके अगले चैप्टर में जुडिशरी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए Union Government के सबसे पहले ऑर्गन के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं जो कि है यूनियन Legislature। एक लंबे संघर्ष और कई सारे बड़े-बड़े आंदोलनों के बाद फाइनली हमारे देश को आज़ादी मिली और हमारे देश में सेल्फ रूल स्थापित किया जा सका, यानी कि स्वराज लाया जा सका। भारत में एक डेमोक्रेटिक सेल्फ गवर्नमेंट आने के कारण भारत के लोगों का सपना पूरा हो चुका था। इसी वजह से भारत के कॉन्स्टिट्यूशन की मदद से एक ऐसा सिद्धांत बनाया गया ताकि भारत का हर व्यक्ति भारत की सरकार में अपना योगदान दे सके। इस सिद्धांत को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज कहते हैं, जिसके हिसाब से भारत के सभी नागरिक जिनकी उम्र 18 साल या 18 साल से अधिक है उनको राइट टू वोट दिया गया है, मतलब उनको वोट देने का अधिकार है। ये अधिकार भारत के लोगों को अवसर देता है कि भारत के लोग भारत के पॉलिटिकल प्रोसेस में अपना योगदान दे सकते हैं। कौन नेता बनेगा, कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा, कौन सीएम बनेगा, ये भारत के लोग खुद डिसाइड कर सकते हैं। लोग इलेक्शन की मदद से अपना रिप्रेजेंटेटिव यानी कि अपना प्रतिनिधि चुनते हैं, जो कि पार्लियामेंट में उनकी बातों को रखते हैं। उन्हीं प्रतिनिधियों का ग्रुप मिलकर पार्लियामेंट बनाता है। पार्लियामेंट का काम होता है Union Government को कंट्रोल करना और उसको गाइड करना। भारत के लोग इस डेमोक्रेटिक सेटअप पर पूरा भरोसा करते हैं, इसी वजह से सत्तर साल से अधिक से भी ये सिस्टम आज तक चलते आ रहा है। पार्लियामेंट Union Government का लेजिस्लेटिव ऑर्गन होता है, ये हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। अच्छा, आपको कमेंट में लिखकर बताना है कि Union Government के जो तीन ऑर्गन्स होते हैं, जिसमें कि एक है पार्लियामेंट, बाकी के दो ऑर्गन्स कौन-कौन से होते हैं। पार्लियामेंट में भारत के राष्ट्रपति का भी इंपॉर्टेंस होता है और दोनों हाउसेस का भी इंपॉर्टेंस होता है। हाउसेस कौन-कौन से? एक लोकसभा और एक Rajya Sabha. The house of the people यानी कि लोगों का घर, जिसको लोकसभा कहा जाता है। लोकसभा को लोअर हाउस भी कहते हैं। इसको हाउस ऑफ द पीपल इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसके मेंबर्स को डायरेक्टली लोग ही चुनते हैं, डायरेक्टली वोट करके इनको लोगों के द्वारा चुना जाता है। दूसरे हाउस को काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहा जाता है। इसको राज्यसभा या अपर हाउस भी कहा जाता है। इनके मेंबर्स को डायरेक्टली लोग चुनकर नहीं भेजते हैं, इनके मेंबर्स का इनडायरेक्टली इलेक्शन होता है। इन दोनों हाउसेस में से यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में से किसी भी हाउस के मेंबर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नहीं होते हैं, लेकिन मेंबर नहीं होने के बाद भी इंडिया के प्रेसिडेंट पार्लियामेंट का एक मुख्य हिस्सा होते हैं। उनके बिना पार्लियामेंट फंक्शन नहीं कर सकता है। आपको पता होगा कि पार्लियामेंट में जो भी कानून पास होता है उस पर प्रेसिडेंट का सिग्नेचर चाहिए होता है, उसके बिना किसी भी कानून को इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता है। No bill can become a law without her or his approval. उनके अप्रूवल के बिना कोई भी बिल कानून नहीं बनाया जा सकता है। फेडरलिज्म के सिद्धांत को बनाए रखने के लिए फेडरलिज्म क्या है, अलग-अलग लेवल्स पर जो गवर्नमेंट बटी होती है, इस प्रिंसिपल को बनाए रखने के लिए हमारी जो लोकसभा है वो लोगों को रिप्रेजेंट करती है, भारत के सभी लोगों को, और राज्यसभा स्टेट्स को रिप्रेजेंट करती है। इस तरह से भारत की सरकार को चलाने के लिए भारत के सभी लोगों के साथ-साथ भारत के सभी स्टेट्स भी अपना योगदान दे पाते हैं। तो फाइनली हमने स्टार्टिंग के दो टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। ये दोनों बहुत लंबे टॉपिक्स थे, आगे इतने लंबे टॉपिक्स नहीं हैं। आगे के टॉपिक्स हम लोग पार्ट टू में पढ़ना शुरू करेंगे। अगर आपको पार्ट टू का वीडियो भी चाहिए तो कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के SST का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको एक लाइन से हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।